नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक चौरसिया और आप लोग देख रहे हैं DPKYouTuber YouTube channel. So finally guys update आ चुका है iOS 15.0.2 iPhone 6s से ऊपर के जितने भी फ़ोन हैं और जिनमें iOS 15.0.1 चल रहा था। ये अपडेट बहुत ही ज़बरदस्त है, इसमें क्या कुछ नया देखने को मिला है सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। सो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लीजिए क्योंकि आगे भी आपको ऐसी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। और अगर आपको बहुत ही बढ़िया बढ़िया वॉलपेपर चाहिए, जैसे मेरे iPhone 6s में आप लोग देख रहे हो, ऐसे ही अगर आपको वॉलपेपर चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए। मेरी इंस्टा यूज़र आईडी है D P K three nine seven, वहाँ पे मैं सभी लोगों को वॉलपेपर भेज देता हूँ। अगर आपको चाहिए तो वहाँ पे आप मुझे फॉलो कर लीजिए, मुझे मैसेज कर दीजिए, मैं वहाँ पे आपको जो है भेज दूँगा। तो शुरुआत करते हैं गाइस इस अपडेट के साइज़ से। तो साइज़ देख लीजिए अपडेट का iPhone 6s में आया है चार सौ तिरपन दशमलव सात एम बी और यहाँ पे साफ साफ लिखा है guys iOS 15.0.2 includes bug fixes and important security updates for your iPhone. मेरे आईफोन में क्या दिक्कतें थी, अब हैं या नहीं है, सब कुछ आप लोगों तक शेयर करूंगा। और आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पे आप लोग देख लीजिए अपडेट का जो साइज़ था चार सौ तिरपन एम बी का था। और दूसरी चीज़ यहाँ पे आप लोग देख लीजिएगा जो है अपडेट का जो सॉफ्टवेयर वर्जन है यहाँ पे वो था 15.0.1 पे nineteen A three four eight. और अभी की अगर मैं बात करूँ इस टाइम पे अपडेट हो चुका है, यहाँ पर आप लोग देख भी सकते हो iOS 15.0.2 मैंने अपने हॉटस्पॉट से ही किया है और बहुत ही जल्दी हो गया था, कोई भी दिक्कत मुझे देखने को नहीं मिली थी। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इसका वर्जन की तो आप लोग देख सकते हो nineteen A four zero four है और पहले कितना था यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, जो कि बिल्कुल चेंज हो चुका है। तो यहाँ पे सॉफ्टवेयर वर्जन तो चेंज ही होगा क्योंकि यहाँ पे जो है अगला अपडेट आया है। दूसरी चीज़ यहाँ पे अपडेट से पहले आप लोग अगर देख सकते हो गाइस कि जो है इसका स्टोरेज अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो गाइस जो मॉडम फर्मवेयर था वो था 19.0.1 और अगर मैं अभी की बात करूँ इस टाइम पे मॉडम फर्मवेयर की तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 19.0.100। तो इसमें कोई फ़र्क आया नहीं है गाइस, जो पहले था modem firmware same to same है। अब मैं बात करूँ यहाँ पे अवेलेबल स्पेस की, अवेलेबल स्पेस पहले था इक्कीस दशमलव बारह जी बी और अगर मैं अभी की बात करूँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इक्कीस दशमलव ज़ीरो छः। तो अवेलेबल स्पेस आपको थोड़ा सा स्टोरेज जो है कम देखने को मिल सकता है, थोड़ा सा कम हो सकता है, दिक्कत वाली कोई बात नहीं है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता रहता है। तो आप लोगों को मैंने दिखा दिया कि गाइस यहाँ पे जो है क्या चेंजेस आए हैं। अब अगर मैं बात करूँ यहाँ पे नई चीज़ों की, नई चीज़ों की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे नया क्या कुछ मिला है। अगर आपके पास कोई बड़ा आईफोन है, मेरे पास तो सिक्स ट्वेल्व भी है, तो वहाँ पे अगर आप जो है ज़्यादातर I message का यूज़ करते हैं और यहाँ पे अगर आप जो है फ़ोटोज़ वगैरह भेजते रहते हैं अपने किसी फ्रेंड को या फिर किसी को तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही थी। तो वो जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो चुकी है। यहाँ पे अब आप किसी को भी आई मैसेज के द्वारा कुछ भी जो है भेज सकते हो, आपको जो है कोई भी दिक्कत नहीं होगी। मैसेज ये ऐप बहुत ज़बरदस्त है, मैं भी यूज़ करता हूँ और उम्मीद करता हूँ आप लोग भी यूज़ करते हैं, लेकिन अभी तक ये इतना स्मार्ट नहीं हो पाया। जब इतना स्मार्ट हो जाएगा व्हाट्सएप के मुकाबले तब यूज़ करने में ज़्यादा मज़ा आएगा। वैसे भी आई मैसेज यूज़ करने का एक अपना एक अलग ही मज़ा है, अगर आप यूज़ करते हो तो आपको पता ही होगा। दूसरी चीज़ क्या फिक्स हुई है जो सबसे बड़ी दिक्कत आ रही थी बड़े आईफोन्स में, जो मेगा सेफ चार्जर यूज़ करते हैं, जो एयर टैक्स वगैरह यूज़ करते हैं, तो उनको जो है काफ़ी दिक्कत आ रही थी मेगा सेफ वॉलेट को लेकर के यहाँ पे, तो उनका कोई स्कैन नहीं हो रहा था, काफ़ी दिक्कतें आ रही थी वहाँ पे उन लोगों को स्कैन करने में, जो भी चीज़ें थी iOS 15.0.1 में। इसीलिए ये अपडेट आया है क्योंकि बहुत जल्दी अपडेट आया, दो दो हफ्ते हुए होंगे I think ये अपडेट जो है आ चुका है। तो इसी वजह से आया क्योंकि मेन चीज़ होती है वॉलेट, और यहाँ पे जो बड़े बड़े लोग होते हैं, काफ़ी लोग जो अपनी सारी चीज़ें अपने वॉलेट में रखते हैं, तो मेगा सेफ जो लेदर वगैरह अपना यूज़ करते थे तो उनको जो दिक्कतें आ रही थी वो फ़िलहाल अब इस अपडेट में जो है ठीक हो चुकी हैं। अगली चीज़ जो हमारे iPhone 6s में जिनके पास I think नहीं यूज़ करते होंगे, जो अगर आप म्यूज़िक यूज़ करते हो, यहाँ पे जो कार प्ले का फीचर होता है अपनी कार में यूज़ करते हो, तो वो जो जो चीज़ें थी कनेक्टिविटी को लेकर के वो काफ़ी दिक्कत आ रही थी, तो वो फ़िलहाल अब ठीक हो चुकी है। अब आप म्यूज़िक का एंजॉय कर सकते हो, म्यूज़िक हो या फिर विंक म्यूज़िक हो, गाना कुछ भी आप यूज़ करते हो, तो वो जो दिक्कतें आ रही थी वो अब नहीं आएंगी, आप आराम से जो है उन चीज़ों को यूज़ कर सकते हो। अगली चीज़ जो आईफोन 13 मिनी और 13 सीरीज़ को आ रही थी बहुत ज़्यादा, जो मतलब एक नया आईफोन ले लिया उन्होंने, तो आपके पास पुराना आईफोन हो तो यहाँ पे ट्रांसफ़र और रिसेट आईफोन का जो फीचर हमें मिला था नया, इसमें दिक्कत आ रही थी। उस आईफोन, पुराने वाले आईफोन से नए वाले आईफोन में जो डाटा ट्रांसफ़र करने का जो फीचर है ये कभी-कभी काम नहीं कर रहा था और बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही थी लोगों को। ये मैंने सुना है मेरे फ्रेंड्स से भी, तो उनको ये दिक्कत आ रही थी कि मतलब यार डाटा ट्रांसफ़र नहीं हो रहा, डिलीट कई बार कर चुका हूँ सारा कुछ, तो वो चीज़ें दिक्कत आ रही थी। वो चीज़ फ़िलहाल अब ठीक हो चुकी है। ये बहुत बड़ा अपडेट था गाइस, क्योंकि ये चीज़ बहुत ज़रूरी थी, तो ये चीज़ ठीक होनी बहुत ज़रूरी थी, नहीं तो हम लोग मूव टू iOS या फिर अपना आई क्लाउड बैकअप से वो चीज़ें करते हैं तो काफ़ी दिक्कत होती है। बाकी ये फीचर काफ़ी बढ़िया लगता है, जिस वजह से हमें जो है बहुत ही आसानी रहती है। अगली चीज़ गाइज मैं बताऊँ, यहाँ पे सिक्योरिटी पैच लेकर सिक्योरिटी इसकी जो है और बढ़ा दी गई है और बहुत ही अच्छी चीज़ है हमारे iPhone 6s के लिए, क्योंकि गाइज़ क्या है कि अभी लोग जानते हो अभी कितने बड़े बड़े वायरस बहुत कुछ चलता रहता है, तो इसीलिए एप्पल जो है सिक्योरिटी को लेकर के हमेशा ध्यान रखता है, इसीलिए अपडेट थोड़ा जल्दी दे देता है, वो एक अलग बात है। तो ये एक अच्छी चीज़ है हम यूज़र्स के लिए कि जो है सिक्योरिटी का हमारा एप्पल ही ध्यान रखता है, बाकी एंड्रॉयड की तरह नहीं है कि मतलब कुछ आता ही पता नहीं होता है कब अपडेट आएंगे कब क्या होना है, कुछ पता नहीं होता है, तो वो चीज़ें जो है ठीक हो चुकी है। अगली चीज़ जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ टच रिस्पॉन्सिवनेस को लेकर के, यहाँ पे अगर आप यूट्यूब यूज़ करते हो तो यहाँ पे मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही थी इस चीज़ को लेकर के कि कभी-कभी जैसे ये वीडियो प्ले करनी है, ऐसे प्ले करता तो प्ले ही नहीं होती थी, वो स्टक कर जाती थी पता नहीं क्यों वीडियो, और कभी-कभी ऐसे ऊपर नहीं होता था, तो ये दिक्कतें आ रही थी, मतलब ना ही रिफ्रेश हो रहा था या कभी-कभी मतलब लैग कर जाती थी। ये चीज़ मेरे आईफोन 12 प्रो में भी होती थी और ऐसे ही में भी होती है और सिक्स एस में भी होती है।
तो ये चीज़ें जो है अब आप लोग देख सकते हो, कभी कोई भी वीडियो प्ले करो आराम से जो है ये चीज़ें काम करेंगी। तो ये चीज़ का सही होना बहुत ज़रूरी थी। और ये आईफोन 11 में मेरे फ्रेंड के पास है, उसमें भी दिक्कत हो रही थी, कभी कभी वीडियो प्ले ही नहीं हो रही थी, वीडियो हम ऐसे तीन चार बार टच करते रहते तो वीडियो प्ले ही नहीं होती थी। तो वो चीज़ ठीक हो गई है, काफ़ी अच्छी बात है हम लोगों के लिए। अगली चीज़ मैं बात करूँ यहाँ पे जो स्टोरेज जो है, काफ़ी लोगों को दिक्कत आ रही थी कि स्टोरेज का जो है काफ़ी कभी जो है अपने आप भर जाता था। तो स्टोरेज की जो दिक्कतें हैं वो ठीक हो गई, स्टोरेज बग्स को जो है ठीक कर दिया गया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो भी फालतू की चीज़ें हैं वो यहाँ से हटा दी गई हैं। और आप लोग देख सकते हो यहाँ पे थर्टी टू जी बी में से टेन पॉइंट नाइन जी बी जो है यूज्ड है। तो साफ़ सुथरा यहाँ से आप लोग देख सकते हो और अच्छी तरीके से यहाँ पे आप मैनेज कर सकते हो। तो वो चीज़ें काफ़ी अच्छी लग रही हैं। और हमें iPhone 6s में या फिर कोई भी आपके पास आईफोन हो जिसमें स्टोरेज कम होता है, हमें हमेशा दिक्कत रहती है यार, वो फुल दिखाता रहता है। तो वो चीज़ें अगर आप परेशान रहते हो उन चीज़ों से, तो वो चीज़ें भी आपको जो है ठीक हो चुकी है। अगली चीज़ अगर मैं बात करूँ इस अपडेट की परफॉर्मेंस को लेकर के, तो वो तो बहुत ज़बरदस्त है, यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हो। कोई भी लैग की या फिर कोई हैंगिंग की प्रॉब्लम जो है अभी तक मुझे देखने को नहीं मिली है। और अगली मैं बात करूँ यहाँ पे अगर इस ओवर हीटिंग को लेकर के, तो अभी तक तो मुझे ओवर हीटिंग जैसा कोई भी इशू यहाँ पे देखने को नहीं मिला है। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पे अपडेट से पहले का जो है बैटरी हेल्थ का, तो बयासी परसेंट थी, बहुत दिनों से चल रही है, अभी गिरी नहीं है, अभी पता है, मैं भी कभी-कभी सोचता हूँ, अगर आप मुझे बहुत दिनों से फॉलो कर रहे हैं, मुझे वीडियो देख रहे हैं मेरी, तो आपको पता होगा बैटरी हेल्थ मेरी बयासी परसेंट बहुत दिनों से है और अभी भी बयासी परसेंट ही है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे बैटरी लाइफ को लेकर के, तो बैटरी लाइफ इसकी बहुत ज़्यादा ख़राब थी, मानता हूँ, लेकिन यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो कि बहुत ही अच्छी चीज़ आपको देखने को मिलेगी। अभी फ़ोन में 87 परसेंट बैटरी है और 49 मिनट्स पहले मैंने इसको चार्ज किया था, तो करीब तीन तीन छः परसेंट बैटरी 50 मिनट में कम हो गई है। और 50 मिनट में स्क्रीन ऑन टाइम आप लोग देख सकते हो यहाँ पे कितना है, 43 मिनट का है। तो इतनी बैटरी जाना कॉमन सी बात है, मतलब जा सकती है। लेकिन यहाँ पे मैं दिक्कत जो फेस कर रहा था, बहुत ज़्यादा परेशान था, करीब जो है एक से डेढ़ महीने से आप लोगों को हर वीडियो में बताता भी था कि मैं जब इस फ़ोन को चार्ज करता हूँ तो इसका जो लास्ट चार्ज लेवल है ये मुझे सही नहीं बता रहा था करीब एक महीने से। कभी मतलब दो दिन पहले का बता रहा था, कभी बता ही नहीं रहा था। ये चीज़ से मैं बहुत ज़्यादा परेशान था, मतलब सही नहीं, लास्ट चार्ज लेवल का जो टाइम होता है वो सही यहाँ पे मुझे देखा दिखाई नहीं रहा था करीब एक महीने से। सो फिलहाल ये चीज़ मेरे फ़ोन में ठीक हो चुकी है, आपके सामने प्रूफ के साथ देख सकते हो। तो इस चीज़ से मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ और मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है कि ये चीज़ जो है ठीक हो गई, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरी बैटरी नहीं ख़राब हो गई, पता नहीं क्या हो गया मेरे फ़ोन में। तो वो चीज़ मेरे फ़ोन में ठीक हो चुकी है, इसीलिए मैं बहुत खुश हूँ और काफ़ी अच्छी बात है। अगर मैं बात करूँ आपको ये अपडेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ।
थोड़ा सा वेट कर लीजिए, फॉलोअप वीडियो बनाऊंगा उस इसके ऊपर ज़रूर मैं, और सारा कुछ रिव्यू आप लोगों को मैं दे दूंगा। आज 11 तारीख है और आज ही अपडेट आया था, ट्यूसडे है, तो जैसा ही कुछ होगा मैं आप लोगों को अगली वीडियो में बता दूंगा। और अगर मैं बात करूं यहाँ पे गाइस जो है iOS 15.1 की रिलीज़ डेट, क्योंकि मुझे नहीं लगता अब iOS 15.0.3 आएगा, अब इसके बाद डायरेक्ट हो सकता है iOS 15.1 direct है। तो उसकी जो डेट अगर मैं बात करूँ तो वो आपको जो है इस महीने के लास्ट वीक में 25 से 26, 27, 28 इन्हीं तीनों डेट में देखने को मिल सकती है। पक्का नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। और अगली चीज़ मैं बताऊँ, iOS 15.1 जो आर सी बिल्ड वर्जन होता है गोल्ड, तो वो आपको जो है 18 से 19 के बीच में देखने को मिल सकता है अगर आप यूज़ करते हो। बाकी मैं तो अपने इस आईफोन जो मेरा एस है इसमें मैं जो है बीटा प्रोफाइल यूज़ करता हूँ, देखते हैं जो भी आएगा आप लोगों को जो है बता दूंगा। सो फिलहाल के लिए वीडियो में इतने ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि आगे भी आपको ऐसी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। सो गाइज मिलते हैं फिर किसी और अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।